Hello friends, आज मैं आपके लिए बुकरम से बनने वाली बहुत ही खूबसूरत ब्लाउज़ डिज़ाइन का एक video लेकर आई हूँ। तो ये मैंने लंबाई ली है चौदह इंच, चेस्ट है मेरे पास नौ यानी थर्टी सिक्स, सवा छः इंच शोल्डर और आर्मो लिया है मैंने छः इंच। नेक की चौड़ाई पौने तीन इंच रख रही हूँ क्योंकि लंबाई में कम है, और ये लंबाई में मैंने लिया इसे छः इंच। तो ये राउंड शेप हमें ड्रॉ कर लेना है, उसके बाद हमें कुछ नहीं करना है, बाकी जो डिज़ाइन है वो हम बनाएंगे बुकरम से। तो ये इस तरह हमें कट कर लेना है सिर्फ राउंड शेप नेक में। तो सबसे पहले हम अटैच करेंगे क्योंकि नेक हम बुकरम से बना रहे हैं, इसका मतलब है कोई भी हम पाइपिंग यहाँ पर यूज़ नहीं करेंगे। तो नीचे के लिए मैं इसको फोल्ड कर रही हूँ। तो एक सिलाई चलाने के बाद दूसरी सिलाई हमें लगानी है अस्तर पर, ताकि अच्छे से ये फोल्ड हो जाए नीचे की साइड से, और इससे हमें पट्टी लगानी भी नहीं पड़ेगी। इसमें नीचे फोल्ड हो जाएगा, चारों तरफ से हमें सिंपली अटैच कर लेना है। तो ये मैंने अटैच कर लिया। अब देखिए बुकरम लिए मैंने, इसको कर लिया मैंने डबल फोल्ड सात इंच में। अब देखिए हाफ नेक, पूरा नेक ड्रॉ करने की ज़रूरत नहीं है, जहाँ तक राउंड आता है नेक में वहाँ तक हम इसे छाप लेंगे। और नीचे के साइड में भी एक निशान लगा लेंगे हम, ताकि हमें अंदाज़ा बना रहे। तो ये जो नेक बनाया है यहाँ पर हम एक इंच पर इस तरह से गोलाई दे देंगे। तो ये एक इंच पे दे दिया हमने। और नीचे जो हमने निशान लगाया है वहाँ से दो इंच की दूरी पर मैंने एक निशान लगाया है, और यहाँ से हमें इस तरह से तिरछा करना है इसको, और छः इंच पर एक निशान लगाना है। ऊपर नेक से इस छः इंच वाले निशान को हम इस तरह से मिला लेंगे। और देखिए यहाँ सेंटर से यहाँ पर डेढ़ इंच पर मैंने निशान लगाकर ये एक सीधी लाइन खींच ली है, यानी टाई वाला शेप बीच में बना लिया है। अब जो ये गैप बना है चौकोर, तो यहाँ पर हम इसका पहले सेंटर देख लेंगे, यानी चार इंच है, सेंटर दो इंच हो जाएगा। हल्का सा इसको मार्क कर लिया मैंने। अब इसमें दोनों साइड में हमें हाफ हाफ इंच मार्जिन रखना है, यानी कि ये हाफ इंच और यहाँ पर भी हाफ इंच, यानी बीचों बीच सेंटर में हमें एक इंच की ये इस तरह से पट्टी जो है वो बनानी है। अब देखिए हमें करना क्या है, यहाँ पर जो है एक इंच का गैप रखना है।
तो यहाँ पर भी मैं निशान कर लिया है। अब देखिए आपको समझाने के लिए देखिए क्या हमें सिलाई लगानी है उसको मैं डार्क कर रही हूँ, जैसे टाई शेप है। उसके बाद ये जो दो खाने बने हैं चौकोर, जो मैं डार्क कर रही हूँ वहाँ वहाँ हमें सिलाई चलानी है। जैसे ये फर्स्ट खाना ये, और जो सेकंड खाना है वो ये। तो ये देखिए मैंने डार्क कर दिया है जहाँ जहाँ हमें सिलाई चलानी है, ताकि आपको कन्फ्यूज़न नहीं रहे किसी तरह का। और उसके बाद चारों तरफ से एक इंच बुकरम जो है हमें एक्स्ट्रा रखनी है। अब देखिए दूसरी साइड पेपर बुकरम है, साफ नज़र आएगा आपको। तो दूसरी साइड में भी आपको इसी तरह से छाप लेना है। तो ये मैंने कपड़े पर, अस्तर वाले कपड़े पर चिपका लिया है। अब ये जो नेक है हमने ऊपर जो छापा था, तो इसकी हम कटिंग कर लेंगे। तो ये ब्लाउज़ का मैंने सेंटर निकाल लिया है और सेंटर निकालने के बाद सेंटर पर हमें इसे अटैच करना है। तो मैंने अटैच कर लिया। अब देखिए मैंने पहले भी बता दिया है, सबसे फर्स्ट जो है ये बीचों बीच जो हमने टाई शेप रखा था, यहाँ पर हमें अपनी मशीन चलानी है। तो देखिए ये चौकोर जो खाने बने हैं यहाँ पर भी हमें इसी तरह से मशीन चलानी है। तो ये मैंने सब तरफ चला ली है। अब बीच में से हम इसकी कटिंग कर लेंगे। ये देखिए टाई शेप हमने अलग कर लिया, दोनों साइड में कट कर लेंगे सेंटर से। उसके बाद ये चौकोर जो खाने हैं यहाँ पर भी हम सेंटर से कट कर देंगे। तो ये कट हो गए, अलग अलग पीस बन गए हैं। और यहाँ पर जो नेक है यहाँ पर भी आप चाहें तो इस तरह से थोड़ा सा कटिंग दे दें। अब देखिए हर एक शेप हमें कट करते जाना है और उसको पलटते जाना है। तो ये सबसे पहले मैंने सेंटर वाला शेप ही ले लिया है और जहाँ कॉर्नर है वहाँ पर कट ज़रूर लगा लें, वरना पलटेगा नहीं है। तो ये मैंने कट लगा लिया है। अब एक बार इस तरह से नाखून से प्रेस करके हम इसे पलट लेंगे। तो जो एक ही कलर में ब्लाउज़ पहनना चाहते हैं, अदर कलर यूज़ नहीं करना चाहते हैं, तो वो ये डिज़ाइन आसानी से बना सकते हैं। बनाने में भी आसान है। तो ये पलट लिया मैंने। इसी तरह से इन शेपों को भी हमें अंदर से कट करना है और पलट लेना है। तो ये सारे शेप जो है कट हो गए हैं। अब जो है बुकरम है उसे दबाने के लिए मैं सेकंड सिलाई और चलाऊंगी थोड़ी सी दूरी पर।
तो ये इसी तरह से सब जो शेप है उस पर हमें ये सिलाई चलानी है। ऊपर जो नेक है यहाँ पर भी हमें पाइपिंग यूज़ नहीं करनी क्योंकि हमने ब्लाउज़ में कहीं पर भी पाइपिंग यूज़ नहीं की है। तो यहाँ पर हम लगाएंगे पट्टी, जो फोल्डिंग वाली पट्टी होती है, तुरपाई वाली, उस तरह से। तो ये पट्टी अटैच करने के बाद में एक सिलाई हम पट्टी पर लगा लेंगे और यहाँ पर हम ज़्यादा चौड़ाई में इस पट्टी को फोल्ड नहीं करेंगे, बहुत ही बारीक पट्टी है। तो यहाँ पर हमें पट्टी की चौड़ाई भी कम ही रखनी है लेते वक्त, जो रे पट्टी है उसकी चौड़ाई हमें कम रखनी है। ये हो जाएगी हमारी पीछे वाली डाट, उसके अलावा हमें कुछ नहीं करना है। तो ये हमारी डिज़ाइन जो है खूबसूरत सी तैयार हो जाएगी।
तो फ्रेंड्स, आपको मेरी video कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं और video पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching.